नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर। साथियों, एक बहुत ही खतरनाक न्यूज़ निकल कर आ रही है हिंद महासागर के लगते देशों के लिए, तो ये बहुत ही खतरनाक है। साथियों, Indonesia की एक सबमरीन डूब गई है। वो एक एक्सरसाइज का जो कि साउथ चाइना सी में हो रही थी उसके अंदर भाग लिया हुआ था, जो कि कई देशों के बीच हो रही थी, लेकिन ये सबमरीन बाली के आसपास कहीं डूब गई है। हालांकि सबमरीन की जो खोज है वो की जा रही है, लेकिन अभी तक भी वो सबमरीन नहीं मिली है और उसके अंदर जो 49 क्रू मेंबर्स थे वो अभी भी उसके अंदर फंसे हुए हैं। और सबसे खतरनाक बात तो ये है कि उस सबमरीन के अंदर उन 49 मेंबर्स के लिए जो ऑक्सीजन है वो सिर्फ सैटरडे शनिवार तक की ही है। तो ये बहुत ही खतरनाक न्यूज़ है। तो चलिए बात करते हैं इसके बारे में डिटेल में। तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करिए, वीडियो लगा लाइक करिए। साथियों, साउथ चाइना सी में चीन का जो साउथ चाइना सी के देशों में बाउंड्रीज में ज़्यादा से ज़्यादा दखल बढ़ने के कारण ये देश युद्ध अभ्यास करते ही रहते हैं नौसेना के लिए। तो इसी युद्ध अभ्यास में जो पिछली बार भी हुआ था उसी तरह से इस बार भी ये युद्ध अभ्यास हुआ। इस युद्ध अभ्यास के अंदर ये अपनी नेवल पावर को और स्ट्रेंथन करने का प्रयास कर रहे थे। हालांकि कहा यह भी जा रहा है कि शायद इस सबमरीन को मतलब चाइना की आर्मी ने डुबोया है, लेकिन अभी तक भी इसके ऊपर Indonesia ने कोई कंफर्मेशन नहीं दी है। वो कह रहे हैं कि अभी तक हम यही मानकर चल रहे हैं कि ये खुद से डूबी है, क्योंकि ये बहुत ही 1980 के दशक की बनी हुई सबमरीन थी। तो समझ लीजिए कितनी खस्ता हालत में होगी, 40 साल हो चुके थे, जर्मनी की बनी हुई ये सबमरीन थी। और ये सबमरीन की जो ऑपरेशनल कैपेसिटी है वो सिर्फ सिर्फ समुद्र में 500 मीटर की गहराई तक ही जा सकती है, लेकिन कयास ये लगाए जा रहे हैं ये 700, 800 या 900 मीटर की गहराई पर जा चुकी है और इतनी नीचे जाकर ये वापस ऊपर जाने का दबाव नहीं झेल सकती। साथियों, कोई भी नॉर्मल सबमरीन जो उस दशक में बनी हो वो 500 मीटर की नीचे की गहराई पे जाने पर बहुत ही पिचक जाती है, क्योंकि उसके ऊपर दबाव बहुत ज़्यादा पड़ता है। लेकिन वही लगता है कुछ इसी के केस में हुआ है। लेकिन सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये इसके अंदर जो ऑक्सीजन लेवल है वो 72 आवर्स तक का ही है। इसीलिए कहा जा रहा है कि शनिवार तक का जो टाइम है वो 49 क्रू मेंबर्स के लिए बहुत ही क्रूशियल माना जा रहा है। ठीक है, सिंगापुर और मलेशिया इनकी नौसेनाओं ने भी इनको ढूंढने के लिए सहायता प्रदान करने की बात की है और साथ ही साथ भारत ने भी, भारत के डिफेंस मिनिस्टर ने भी उनकी मदद के लिए अपने वेसल्स को भेज दिया है। साथियों, वहां नीचे जाने के लिए स्पेशली वेपन मतलब वेसल्स को भेजना पड़ेगा। अगर कोई कह दे कि हाँ कोई आम सबमरीन इतनी गहराई पर चली जाएगी, नहीं जा सकेगी, क्योंकि उसके ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा, प्रेशर के कारण वो दब सकती है, फट सकती है या फिर और ज़्यादा वो भी डूब सकती है।
और इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान रखते हुए भारत ने specially deep submergence rescue vessel को भेजा है, जो बहुत ज़्यादा गहराई में जाकर उन क्रू मेंबर्स को बचा सकता है। हालांकि अभी तक उस सबमरीन के बारे में पता भी नहीं चला है कि वो कहाँ चली गई है, क्योंकि उसका कोई सोनार सिग्नल भी नहीं मिल पा रहा है। हालांकि अमेरिका भी इसमें मदद करने की बात कर रहा है, चाहे वो एयरबोर्न अपने प्लेन्स के साथ मदद किया जाए या फिर अपने सबमरीन्स को भेजे, लेकिन इसको ढूंढने के कयास जारी हैं। तो ये एक बहुत ही मतलब टेंशन वाली न्यूज़ है, क्योंकि उन क्रू मेंबर्स के लिए भी जिनकी बाहर फैमिलीज है कुछ भी। तो चलिए साथियों, इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना।